हेलो फ्रेंड्स, चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। आज का पहला क्वेश्चन 136, 136 में ऐसा लिखा है बीनीथ कंटेम्प्ट। कंटेम्प्ट का मतलब होता है दोस्तों अवहेलना। कंटेम्प्ट का मतलब होता है डिसरेस्पेक्ट, यानी रेस्पेक्ट नहीं करना, अवहेलना करना, अनादर करना, ऐसा कह सकते हैं। सो, अगर मैं कहूं कंप्लीटली अनवर्दी ऑफ रेस्पेक्ट, यानी कि जो रेस्पेक्ट के काबिल ही नहीं है, बीनीथ कंटेम्प्ट उससे भी नीचे है। बीनीथ यानी नीचे, कंटेम्प्ट यानी अनादर। तो एक तो होता है आदर करना किसी का, सम्मान करना, अनादर करना यानी आदर नहीं करना। अनादर से भी नीचे अगर कोई है, completely unworthy of respect, respect ही देने लायक कोई इंसान नहीं है, कोई चीज नहीं है, उसे कहते हैं बीनीथ कंटेम्प्ट। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आपकी प्यारी सीरीज यहाँ पे objective general English by SP Bakshi. शानदार एक सीरीज दोस्तों लगातार करवाते जा रहे हैं, चलती जा रही है दोस्तों। अगर कोई ऐसी, कोई ऐसा एग्जाम जहां इंग्लिश आती है, ऑब्जेक्टिव इंग्लिश आती है, मुझे लगता है ये बुक मोस्ट अप्रोप्रिएट है। बहुत अच्छे से इसके अंदर टॉपिक्स कवर किए गए हैं। बस आप इसी तरीके से अपने चैनल पे बने रहिए दोस्तों। एक बात जरूर कहना चाहूंगा, be stronger than your excuses. ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है दोस्तों। ऐसा आपने सुना होगा, समझा होगा, आपकी गति में सबसे बड़े बाधक आप स्वयं हैं। क्या मतलब है इसका? आप अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो सबसे बड़े बाधक, हिंड्रेंस, हर्डल आप खुद हैं। आप क्या करते हैं दोस्तों, कोई भी कार्य करना हो उसके बीच में कोई ना कोई एक्सक्यूज ले आते हैं। वो एक्सक्यूज जो है ना, वो एक्चुअली कहीं ना कहीं आपको ही रोकने में रोक रहा है, रोकने में साधक बन रहा है, हमारी गति में बाधक बन रहा है। हम आगे बढ़ना चाह रहे हैं, वो हमें पीछे धकेल रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखने वाली बात है। विद्यार्थी है, हमारा धर्म एक ही होना चाहिए, विद्या अर्जन, पढ़ाई करना हमारा धर्म होना चाहिए, राइट। अगर मैं बहाने बनाता हूं कि घर में मौसी जी आए हैं बाहर से घूमने से, अगर मैं बहाना बनाता हूं कि घर पे फंक्शन है, पार्टी, और मुझे पढ़ाई नहीं करनी है, दोस्तों ये पार्टी, फंक्शन, मौसी जी, ताई जी, ये सब लोग जिंदगी भर चलते रहेंगे, लेकिन आपकी पढ़ाई का सही समय है अभी। जितने एक्सक्यूज बनाएंगे, अगर आप बीमार भी पड़ रहे हैं और उसका भी एक्सक्यूज ले रहे हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। बहुत सारी बार अखबारों में ऐसे आर्टिकल्स, न्यूज हमें सुनने को मिलती है कि बहुत भयंकर बीमार था लेकिन फिर भी एग्जाम उसने बीमार हैं दोस्तों तो आप अपनी क्षमता अनुसार पढ़ाई करें, पढ़ाई से विमुख नहीं होना है, दूर नहीं जाना है, तैयारी करते रहना। तो आपको अपने एक्सक्यूजेस से स्ट्रॉन्गर बनना पड़ेगा। वो अगर आप बन जाएंगे तो दोस्तों सफलता आपके कदम चूमेगी, ये मैं जरूर कहना चाहूंगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं आज की मिठाई पर। दोस्तों आज की मिठाई क्या आपने खाई? आज की मिठाई है दोस्तों M O R T L, mortal, subject to death. इसका एक ऑपोजिट वर्ड ज्यादा फेमस है दोस्तों, इमॉर्टल। इमॉर्टल को कहते हैं अपन अमर। कोई इंसान जो अमर है, जो मरेगा नहीं, उसे इमॉर्टल कहते हैं। तो मॉर्टल को हिंदी में कहते हैं नाशवान, जिसका एक दिन नाश जरूर होगा, जिसे कहते हैं नश्वर। काया हमारी नश्वर है, एक दिन तो मरना ही मरना है। सो मॉर्टल का मतलब है एक दिन जरूर मरने वाला है, सब्जेक्ट टू डेथ होगी ही होगी। मैन इज मॉर्टल, इंसान मॉर्टल है, अमर नहीं है, ता उम्र से भी आगे जिंदा नहीं रहेगा, बस जितनी उम्र है उतना ही रहेगा। सो सब्जेक्ट टू डेथ एक बहुत अच्छा वर्ड है। अर्थ बॉर्न दोस्तों, अर्थली है, इंसान है, अवतार नहीं है भगवान का कि भैया अमर रहेंगे। थियोलॉजी की बात करें तो involving lose loss of divine grace of spiritual death, यानी कि ऐसी कोई चीज जो आत्मा जिससे चली जाएगी, यानी खत्म हो जाएगी, यानी नाशवान है, नश्वर है। सो मॉर्टल का मतलब यही होता है कि जो चीज इररिलेंटली एंड डेडली, मतलब मर्सीलेस है, अनमर्सीफुल है, दया नहीं है जिसके पास, होना ही होना है, मृत्यु निश्चित है, उसे कहते हैं M O R T A L, mortal. चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इडियम्स को आगे बढ़ा रहे हैं। चैप्टर हमारा चल रहा है चैप्टर नंबर 15 से 15 की सारी इडियम्स हम लोग पढ़ चुके हैं। A B C D E chapters की एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। एक्सरसाइज एफ के भी हंड्रेड एंड शायद थर्टी सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। वन थर्टी सेवन से आगे बढ़ेंगे हम एक सौ सैंतीस नंबर पे। In fullness of time, time का मतलब है समय, फुलनेस यानी पूरा, जब आपके पास पूरा समय हो, कंप्लीट टाइम हो, यानी जब आपके पास अप्रोप्रिएट टाइम हो। सीडीएस 2007 में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है, जब सही समय पर यानी कि कंप्लीट समय पर, यानी ऐसा नहीं कि बहुत भागा दौड़ी में आप लगे हुए हैं, जब आपके पास पूरा समय हो तो उसे कहते हैं एट द अप्रोप्रिएट टाइम, सही समय पर यह कार्य हुआ है। 138 है दोस्तों, a bread and butter letter. Bread and butter generally कहा जाता है दोस्तों आजीविका को, लिविंग को, जो जीवन यापन करने के लिए जरूरी है, उसे कहते हैं ब्रेड एंड बटर। तो ब्रेड एंड बटर भी अपने आप में एक ऐसा इडियम है जो अपने को ध्यान रखना है, जिसका मतलब है लिविंग, आजीविका, रोजी रोटी जिसे अपन हिंदी में कहते हैं। अब रोजी रोटी का लेटर आया है मतलब आपको एक अपॉइंटमेंट लेटर आया है, एक ऐसा लेटर जो आपको अपॉइंटमेंट दे रहा है, मतलब आपकी जॉब लगवा रहा है, रोजी रोटी लगवा रहा है, उसे क्या कहेंगे? Bread and butter letter.
आगे बढ़ते हैं दोस्तों 139 पे cloak and dagger. Cloak and dagger generally use लिया जाता है involving intrigue. Cloak and dagger, dagger को कहते हैं दोस्तों खंजर, छुरा, और क्लोक सी एल ओ ए के। दोस्तों कभी आपने नोटिस किया हो तो एक क्लोक रूम शब्द आपने पढ़ा हो, क्लॉक रूम नहीं, क्लोक रूम, क्लोक रूम, अमानती घर, इसको हिंदी में कहा जाता है अमानती घर। दोस्तों क्लोक रूम होता है रेलवे स्टेशन पे, जहां अपना सामान आप रखवाते हैं, और जनरली रेलवे स्टेशन पे आपके पास कौन सा सामान होगा, गोल्ड तो रखेंगे नहीं आप, आपके कपड़े जो आपके बैग्स में रखे हैं वो बैग्स वहां रखवाएंगे। सो क्लोक बेसिकली होता है आपका चौगा, एक ऐसा पूरा चौगा जो हम अपने वस्त्र जो पहनते हैं। अब क्लोक एंड डैगर अगर यानी कि जो खंजर लेके, ऐसा एक इमेजिन करिए, एक इंसान है जिसने एक बहुत बड़ा सा काला कलर का चोगा पहन रखा है और हाथ में खंजर है, तो ये है इन्वॉल्विंग इंट्रीग, बड़ी कॉम्प्लेक्सिटी की बात हो जाती है, डर भय आ जाता है, एंशियसनेस हो जाती है, एंजाइटी हो जाती है, उसको कहते हैं कॉम्प्लेक्सिटी आ जाती है, उसे कहते हैं इन्वॉल्विंग इंट्रीग। 140 नंबर पे दोस्तों a fair crack of the whip. Whip का वैसे तो मतलब होता है आपका चाबुक, छड़ी या हंटर टाइप की कोई चीज, उसका फेयर क्रैक, फेयर क्रैक का मतलब है to get a fair chance, यानी आपके पास एक फेयर चांस है इसको कंप्लीट करने के। सो फेयर चांस है यानी कि आपके पास क्या है, fair crack of the whip है। चलिए आगे बढ़ा जाए हमें 141 पे, take up the cudgels. Take up the cudgels का मतलब है किसी को सपोर्ट करना, किसी के सपोर्ट में खड़े होना, आप किसी को बाहरी सपोर्ट, इंटरनल सपोर्ट, किसी भी तरीके से अगर आप सहायक बन रहे हैं तो आप क्या है, टेक अप द कडजेल्स कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों 142, as the crow flies. Crow जैसे उड़ता है, कभी आपने अगर उड़ते हुए देखा हो, कौवे का नियम है एकदम स्ट्रेट लाइन में उड़ता चला जाएगा, दाएं बाएं कुछ नहीं देखेगा, एकदम स्ट्रेट लाइन में उड़ता चला जाएगा। So in a straight line, एकदम स्ट्रेट लाइन में, एज द क्रो फ्लाइज, एकदम स्ट्रेट लाइन, इधर उधर भटकाव नहीं है, सीधा सीधा चलना है। और दोस्तों कंपटीशन लाइन में भी यही तो करना है, एकदम स्ट्रेट चलते जाना है, सीधा चलते जाइए, भटकिए मत, एक्सक्यूजेस से स्ट्रॉन्गर बनिए और आप अपनी सफलता को प्राप्त कर लेंगे, हासिल कर लेंगे। 134, 143 है दोस्तों chew the cud. Chew the cud का मतलब है थिंक ओवर। थिंक ओवर का मतलब है बहुत ज्यादा सोचना, सोचते रहना, कोई बात पे बहुत ज्यादा विचार करना, चिंतन करना, उसे कहते हैं थिंक ओवर। विचार करने को कहते हैं थिंक ओवर।
144 दोस्तों ऑन द एनविल। अगर आपको पता हो एनविल क्या होता है, एनविल एक लोहे का बहुत बड़ा बहुत बड़ा लट्ठा होता है, लोहे का बना रहता है, बहुत बड़ा ब्लॉक, और उस ब्लॉक पे हैमरिंग वगैरह कर करके आप कोई चीज, चमड़े को सीधा करना है, कोई और दूसरी मेटल प्लेट्स को सही करना है, कोई भी चीज पे कार्य कर रहे हो अगर आप, तो वो ऑन द एनविल है। ऑन द एनविल का मतलब है प्रोसेस में है, कंप्लीट नहीं हुई है, अभी चल रही है भैया, प्रोसेस गुड तो तैयार होगा। आपने देखा होगा कभी जूते ठीक कराने के लिए आप किसी के पास जाएंगे, जो जो जूते ठीक करते हैं, तो उन लोगों के पास एक लोहे का ऐसा रहता है जिसपे हथौड़े से ठोक ठोक के जूते को ठीक किया जाता है, सिलाई वगैरह करने के लिए भी उसका प्रयोग किया जाता है। तो अभी काम प्रोसेस में है, रनिंग में है, इन द मेकिंग है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, उसे कहते हैं ऑन द एनविल है। इस एक्सरसाइज का आखिरी क्वेश्चन, इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन और इस पेज का भी आखिरी question 145, off the cuff. Off the cuff का मतलब है स्पीक विदाउट प्रिपरेशन। आप जब आंसू भाषण दे रहे हैं, आप जब एकदम से इम्प्रॉम्प्टू बोल रहे हैं, इम्प्रॉम्प्टू कहते हैं इसे, और आपको वैसे मैं पूछ चुका हूं, एक बार फिर से पूछ रहा हूं, ई से शुरू हुआ हुआ और ई से ही खत्म हुआ हुआ एक ऐसा शब्द जो इसका सिनोनिम हो जाए, स्पीक विदाउट प्रिपरेशन। एक चीज और बताऊं आपको दोस्तों, आ, ये वर्ड आपने जरूर सुना होगा, जब हम कोई चीज को और अच्छा करना चाहते हैं तो इसे इम्प्रूव कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। एक होता है इम्प्रूव, कोई चीज को बेहतर करना, लेकिन मजे की बात है दोस्तों, ये खुद ही अपने आप में एक वर्ब है, ये ध्यान रहे, ये वर्ब है ना। तो इम्प्रोवाइज क्या है, ये बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे लोग गलती करते हैं। इम्प्रूव का इम्प्रोवाइज से कोई लेना देना नहीं है। अरे भाई इम्प्रूव अपने आप में ही वर्ब है, तो और वर्ब थोड़ी बनाएंगे उसकी। इम्प्रोवाइज का मतलब यही है, इम्प्रोम्प्टू बोल देना, ऑन द स्पॉट आपको जो दिमाग में आया बिना किसी प्रिपरेशन के अगर आपने बोल दिया, इम्प्रोम्प्टू बोल दिया, उसे कहते हैं स्पीक विदाउट प्रिपरेशन, यानी ऑफ द कफ। अब आपको बताना है एक ऐसा सिनोनिम ऑफ द कफ के लिए, एक ऐसा सिंगल वर्ड जो ऑफ द कफ का मीनिंग हो, विदाउट प्रिपरेशन स्पीकिंग के लिए हो। बस यही कहना चाहता हूं। आज की कक्षा यहां समाप्त हो जाती है, चैप्टर समाप्त हो जाता है रिव्यू एक्सरसाइज के लिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे आप ही के प्यारे चैनल पे जिसका नाम है digital Tyari. Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.